अधिक मास सावन के सोमवार को करें ये उपाय, घर आएगी लक्ष्मी, मिटेंगी सब मुश्किलें।
इस वर्ष अधिक मास होने के कारण सावन माह दो आ रहे हैं। श्रावण माह के कारण यह भगवान शिव की आराधना के लिए विशेष शुभ माना गया है। इसके साथ ही अधिक मास को भगवान विष्णु का प्रिय मानते हुए श्रीहरि की भी आराधना की जाती है। इस प्रकार अधिक मास के सोमवार को एक साथ ही हर और हरि दोनों की आराधना के लिए सर्वोत्तम मुहूर्त है। ज्योतिषाचार्य पंडित मनजी पाठक से जानिए कि श्रावण अधिक मास के सोमवार को कैसे शिव पूजा करें। श्रावण अधिक मास सोमवार को ऐसे करें शिव पूजा। सोमवार के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि कर ब्रह्मा मुहूर्त में ही पूजा की तैयारी कर लें। किसी शिवालय में जाएं तथा वहां पर गणपति सहित शिव परिवार की पूजा करें। उनका जल, दूध, पंचामृत आदि से अभिषेक करें। भगवान शिव को पुष्प, माला, बिल्व पत्र, धूप, दीपक आदि चढ़ाएं। भोग के लिए मौसमी फल अर्पित करें। उनकी आरती उतारें। इस प्रकार सोमवार को शिव पूजा करने से सभी मनोरथ पूर्ण होते हैं। सोमवार को करें ये उपाय। श्रावण अधिक मास के सोमवार को भगवान विष्णु और शिव दोनों की पूजा के लिए शुभ मुहूर्त हैं। इस दिन किए गए उपाय आपके सभी संकटों को मिटा सकते हैं। शिव मंदिर में जाकर महादेव की पूजा करें। तत्पश्चात शिवलिंग के निकट बैठकर गायत्री मंत्र के ग्यारह हजार जप करें। इस उपाय से अचानक आने वाले सभी संकट समाप्त हो जाते हैं। सौभाग्य भी जाग उठता है। भगवान विष्णु सहित मां लक्ष्मी की पूजा करें तथा उन्हें श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें। पीले पुष्प, पीत वस्त्र, पीला चंदन, पीले रंग के फल प्रसाद स्वरूप चढ़ाएं और कन्याओं को भोजन कराएं। इससे धन संबंधी सभी समस्याओं का नाश होता है।
कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एवं शेयर करें। धन्यवाद।